Hello guys, good evening. देखिए भाई, आज हम लोगों का time speed and distance का क्लास नंबर थर्ड रहेगा, क्योंकि क्लास नंबर टू ऑलरेडी हो चुका है मेरे भाई। और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपको तेरह सबसे बेहतरीन प्रश्न को, ठीक है, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे Pinnacle एसएससी मैथ के क्वेश्चन नंबर आपको इक्कीस से लेकर तैंतीस तक को, ठीक है। थंबनेल नहीं चेंज पर कर पाए हैं तो कोई बात नहीं, अभी चेंज करने की कोशिश किया था दोस्त, लेकिन क्या कीजिएगा, ये पहले से ही था तो नहीं हो रहा था, तो कोई बात नहीं, हम लोग समझ लिए ना कि क्वेश्चन नंबर इक्कीस से तैंतीस को करना है, तो कोई बात नहीं, इक्कीस पर चलते हैं। देखिए इक्कीस समझते हैं, ठीक है। <coughs> फिक्स पैटर्न का क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोल रहा है कि बिना रुके हुए कोई ट्रेन 50 किलोमीटर पर आवर की औसत चाल से चलती है और रुक रुक कर 40 किलोमीटर पर आवर की औसत चाल से चलती है। तो बोल रहा है कि हर घंटे यानी कि प्रत्येक आवर यह ट्रेन औसतन कितने मिनट तक रुकती है। तो सिंपल सा कंसेप्ट है, स्टॉपेज बटे में एक्चुअल स्पीड, स्टॉपेज बटे में एक्चुअल स्पीड। कितना किलोमीटर पर आवर का स्टॉपेज ले रही है मेरे भाई, तो 50 के स्पीड से चल रही है बिना रुके, और रुक रुक कर दस के, आ, रुक रुक करके 40 के स्पीड से, यानी कि 10 किलोमीटर पर आवर का स्टॉपेज है, ठीक है, 10 किलोमीटर पर आवर का। एक्चुअल में उसका स्पीड कितना था, तो 50 था, स्टॉपेज बटे में एक्चुअल, ठीक है। और ये आ गया आपका घंटा में, लेकिन बोला है कितने मिनट रुकेगी, तो मिनट के लिए भाई 60 से गुणा कर दीजिए, बस सिंपल सा कंसेप्ट है, ठीक है। जीरो जीरो खत्म हो गया, पांच से कट जाएगा बारह बारह, तो बारह मिनट तक प्रत्येक घंटा जो है बारह मिनट तक रुकेगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बोल रहा है कि ए जो है चार किलोमीटर पर आवर की चाल से चलना शुरू करता है और चार घंटे के बाद बी ए के ही आरंभिक बिंदु से उसी दिशा में दस किलोमीटर पर आवर की चाल से साइकिल चलाना शुरू करता है या फिर साइकिल चलाता है, तो आरंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर बी जो है ए को पकड़ लेगा। वेरी सिंपल। देखिए भाई, मान लीजिए कि स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ है, ए है, या फिर कोई भी पॉइंट है, ए नाम का बंदा है। ए आपका चलना शुरू किया चार किलोमीटर पर घंटा के स्पीड से, ठीक। तो बोला है कि चार घंटा तक चला, तो भाई चार के स्पीड से अगर चार घंटा चलिएगा तो आप कितना डिस्टेंस कवर कर दीजिएगा, तो आप कहेंगे कि चार चौके सोलह किलोमीटर डिस्टेंस कवर कर देंगे। तो ए जब सोलह किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करके कहीं तो कहीं पहुंचेगा, यानी कि यहां पर पहुंचा, तो जब ए यहां पर सोलह किलोमीटर डिस्टेंस कवर करके पहुंच चुका है, तो अब जहां से वो शुरुआत किया था ना, यानी कि इनिशियल पॉइंट उसका ये रहा, ठीक है, तो जहां से वो शुरुआत किया है वहां से अब बी भी चलना स्टार्ट कर देता है। साफ साफ बोला है कि बी जो है ए के इनिशियल पॉइंट से उसी डायरेक्शन में, डायरेक्शन भी सेम है, और दस के स्पीड से आपको चलना शुरू कर देता है, यानी कि यहां से फिर स्टार्ट कर दे रहा है बी।
और बी जा रहा है आपको 10 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से। तो बोल रहा है कि कितने डिस्टेंस पर जो है बी ए को पकड़ लेगा। जाहिर सी बात है कि पकड़ेगा जरूर, क्योंकि ए का स्पीड 4 किलोमीटर पर आवर है, बी का स्पीड 10 किलोमीटर पर आवर है, यानी कि पकड़ लेगा। ठीक है, तो देखिए भाई ए जैसे ही 16 किलोमीटर चला तो बी भी स्टार्ट हो गया, तो बी जाएगा तो पकड़ने की बात है भाई, तो क्या 10 के स्पीड से पकड़ेगा? नहीं यार, रिलेटिव स्पीड से पकड़ेगा। क्यों? क्योंकि ए भी तो साथ साथ चल रहा है, तो रिलेटिव स्पीड सेम डायरेक्शन है तो घट जाएगा, यानी कि रिलेटिव स्पीड निकालने के लिए बड़ा वाला में से छोटा वाला को घटा देंगे, तो 10 में से 4 घट गया, आपका हो जाएगा 6 किलोमीटर पर आवर। तो 16 किलोमीटर बेचारे अभी डिस्टेंस कवर ही किए थे कि 6 के स्पीड से पकड़ लेगा बी, तो 16 बाई 6 डिस्टेंस बटे में रिलेटिव स्पीड लिख देते हैं, डिस्टेंस बटे में रिलेटिव स्पीड। ये बी के लिए टाइम आ गया, बी के लिए टाइम आ गया, ये टाइम आ गया बी, टाइम ऑफ बी, ठीक है, बी का समय आ गया। तो बी का जब समय आ गया मेरे भाई, तो अब नहीं निकाल सकते हैं कि बी ए को कितना दूरी पर पकड़ेगा। तो बी को आपका तय करने में कितना दूरी आपका तय करने में बी जो है कितना दूरी तय किया, माफ कीजिएगा लैंग्वेज में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जा रहा है। बी द्वारा तय की गई दूरी कितनी हो जाएगी, तय की गई दूरी बी के लिए कितना टाइम लगा है, तो सोलह बाई छह घंटा ये टाइम हो गया। बी किस स्पीड से जा रहा है भाई, तो 10 के स्पीड से, यानी कितना डिस्टेंस कवर करेगा, तो आपका आ जाएगा टाइम मल्टीप्लाई बाय आपका स्पीड। ठीक है, टाइम और स्पीड का गुणा कर देंगे तो डिस्टेंस आ जाएगा, सिंपल बात है। 2 से काट दीजिए, दो तीन छह हो जाएगा, दो पाँच दस, सोलह पाँच हो जाएगा अस्सी बट्टे में तीन, यानी तीन दूना के छः हो जाएगा, तीन छः के अठारह, ये तो छब्बीस पॉइंट छः छः परसेंट आ जाएगा, यानी लगभग लगभग छब्बीस पॉइंट छः सात मार लीजिए, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए भाई 23 बोल रहा है कि एक व्यक्ति कोई निश्चित दूरी 12 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलता है और आरंभिक बिंदु पर 9 किलोमीटर पर पर आवर की चाल से लौटता है। पूरी जो जर्नी है उसका, पूरी यात्रा में उसे दो पूर्णांक एक बाई तीन घंटे का समय लेता है, तो उसके द्वारा तय किया गया आपको डिस्टेंस बताना है। सिंपल लॉजिकल क्वेश्चन। ये जो है मान लीजिए कि यहां से स्टार्ट किया और पहुंचा यहां पर, जाते वक्त उसका स्पीड था 12 किलोमीटर पर आवर और उसी पॉइंट से दोबारा जो है जहां से स्टार्ट किया था वहां आ रहा है, तो 9 के स्पीड से आ रहा है। डिस्टेंस यहां पर कांस्टेंट है, डिस्टेंस कांस्टेंट है, तो भाई डिस्टेंस कांस्टेंट है, जाने का स्पीड दिया है, आने का स्पीड दिया है, तो एवरेज स्पीड नहीं निकाल सकते हैं? आप कहेंगे कि बिल्कुल, तो आपको डिस्टेंस कोई मानने की जरूरत नहीं है। एवरेज स्पीड के लिए डायरेक्ट फॉर्मूला होता है टू इंटू चालों का गुणनफल बटे में चालों का योगफल। और जिसको नहीं समझ में आ रहा है धड़ाम से क्या करेंगे, कोई distance मानेंगे और उसके बाद distance अपॉन आपका स्पीड करके टाइम निकालेंगे, फिर थोड़ा सा लंबा प्रोसेस जाएगा, बट ये आपका सिर्फ और सिर्फ दो वैल्यू रहेगा तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका से काम करता है average speed. Two x y बट्टे में एक्स प्लस वाई। ये तो जो पहले से पढ़े होंगे time speed and distance थोड़ा सा भी पता तो होना चाहिए मेरे भाई, वरना आप कुछ पढ़ भी नहीं किए, ठीक है। तो एवरेज स्पीड आ गया, एक्स वाई का वैल्यू रख दीजिए, बारह है नौ है, हालांकि रखना नहीं है, डायरेक्ट हम लोगों को निकाल लेना है distance. एक्स प्लस वाई बारह नौ कितना हो जाएगा इक्कीस, यह स्पीड आ गया भाई, तो स्पीड आ गया। अब बोल रहा है कि उसे कुल दो पूर्णांक एक बाई तीन घंटे का समय लिया है मेरे भाई, तो ये आपका स्पीड आ गया और समय दिया है, तो स्पीड में अगर टाइम से गुणा कर देंगे तो आपका distance आ जाएगा, तो टाइम से गुणा कर दीजिए, दो तिया छह एक सात बाई तीन, सात तिया आपका इक्कीस हो जाएगा, तीन तिया नौ से नौ खत्म, बारह दूना के चौबीस किलोमीटर टोटल distance कवर किया है, ठीक है। टोटल distance, कुल दूरी पूछा है ना, टोटल distance पूछा है कि उसके द्वारा तय की गई दूरी चौबीस। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर क्वेश्चन जो है घुमाता ना तो बच्चा का दिमाग चकरा जाता है। क्वेश्चन घुमा क्या सकता है, वो स्टार्टिंग पॉइंट दे देता है कि उसका घर है, उसका घर है, और जो फाइनल पहुंच रहा है स्कूल पर। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से बोल देता है कि घर से स्कूल जाता है बारह के स्पीड से और स्कूल से घर आता है नौ के स्पीड से, और उसका टोटल टाइम है दो पूर्णांक एक बाई तीन। तो बताइए कि घर और स्कूल के बीच की दूरी क्या है। तो अगर जब ऐसे पूछ देता है ना कि स्कूल और घर के बीच की दूरी क्या है, तो चौबीस नहीं होता है, तो टोटल distance कवर किया है, गया है और आया है। अगर वैसे पूछता है कि स्कूल और घर के बीच की दूरी कितनी है, तो मेरे भाई दो से डिवाइड कर देते हैं, या फिर इस वाला दो को लेबे नहीं करते, ठीक है। दोनों बात समझ में आ रही है ना मेरे दोस्त? तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। <coughs> चौबीस, थोड़ा सा पानी पी लेने दीजिए। बोल रहा है कि समान लंबाई की दो ट्रेनें समांतर पटरियों पर एक ही दिशा में चौवन किलोमीटर पर आवर और बयालीस किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही है। तेज ट्रेन दूसरी ट्रेन को तिरसठ सेकेंड में पीछे छोड़ देती है, भाई ओवरटेक कर लेती है। तो प्रत्येक ट्रेन का आपको लंबाई यानी कि लेंथ बताना है। Very simple logical question. समान ट्रेन है, समांतर पटरी पर एक ही दिशा में जा रही है, पहला ट्रेन भी ऐसे ही जा रही है, दूसरा ट्रेन भी ऐसे ही जा रही है, ठीक है। स्पीड दे दिया है चौवन किलोमीटर पर आवर और दिया है बयालीस किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो जाहिर सी बात है भाई कि एक ही दिशा में जा रही है तो जो फास्ट वाली होगी स्लो वाली को ओवरटेक कर देगी, ठीक है। ये तो सिंपल है यार, अपने से सोच सकते हैं, ठीक है।
लेकिन एक बात देखिए कि कितना किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ओवरटेक करेगी। तो आप कहेंगे सर डायरेक्शन सेम है तो रिलेटिव स्पीड डायरेक्ट निकाल दीजिए। तो हम कहते हैं कि भाई चलो डायरेक्ट ही निकाल देते हैं, कुछ करने की जरूरत नहीं है। कितना हो जाएगा रिलेटिव स्पीड मेरे भाई, तो रिलेटिव स्पीड हो जाएगा आपका बारह बयालीस बारह चौवन, ठीक है। यानी जो फास्ट ट्रेन है स्लो ट्रेन को 12 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से पीछे छोड़ देगी, ठीक है। और समय कितना लगा है तो तिरसठ सेकेंड, तो 12 किलोमीटर पर आवर आपका चाल दे दिया और इसको हम मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर देंगे तो पाँच बाई अठारह से गुणा कर देंगे, समय दिया है तिरसठ, तिरसठ, ये आ गया टोटल डिस्टेंस, ठीक है। यानी छः दूना के बारह, छः तीन अठारह, तीन से कट जाएगा इक्कीस बार में, इक्कीस दूना के बयालीस, बयालीस पाँच दो सौ दस, ठीक है, दो सौ दस, दो सौ दस टोटल डिस्टेंस है भाई। लेकिन बोला है ना कि ट्रेन जो है समान लंबाई की है, ट्रेन की लेंथ मेरे को नहीं पता है, तो 210 टोटल लंबाई है, तो पहला ट्रेन एल, दूसरा भी एल, तो टू एल का वैल्यू अगर 210 है तो एल का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे 105। और यही तो पूछा है कि प्रत्येक ट्रेन की लंबाई ज्ञात कीजिए, तो 105 105 की है, ठीक है। जिनको नहीं समझ में आया दोबारा देखेंगे, अगर चाहें तो दूसरे तरीका से भी इसका सोल्यूशन सोच सकते हैं, ऐसे भी देखिए कैसे। समान लंबाई की दो ट्रेन समांतर पटरियों पर एक ही दिशा में चौवन और बयालीस के स्पीड से जा रही है, तो तेज आ, तेज ट्रेन दूसरी ट्रेन को तिरसठ सेकंड में पीछे छोड़ देती है, तो प्रत्येक ट्रेन की लंबाई क्या। ऐसे भी बना सकते हैं कि प्रत्येक ट्रेन की लंबाई एल है, तो टू एल डिस्टेंस बराबर हो जाएगा आपका ये जो हम लिखे, यही बात हुआ, दूसरे तरीका से सोच सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट पच्चीस, पच्चीस क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चन नंबर पच्चीस बोल रहा है कि अमित ने ए से बी तक 80 किलोमीटर पर आवर की औसत चाल से यात्रा किया, उसने पहली 75% दूरी को दो तिहाई समय में तथा शेष दूरी को यक्स किलोमीटर पर आवर की चाल से तय किया, तो यक्स का मान क्या है। गजब गजब वैल्यू दे दिया। देखो भाई 75% डिस्टेंस को दो तिहाई यानी टू थर्ड टाइम में कवर किया है। हम यहाँ पर मान के चलते हैं कि टोटल जो उसको कवर करने में टाइम लगा है, टोटल टाइम टोटल डिस्टेंस के लिए, तो दो तिहाई कहने का मतलब कि दो नोमिनेटर डिनोमिनेटर तीन आ रहा है तो तीन मान लेते हैं इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन में नहीं कि तीन मान लीजिएगा, दूसरा क्वेश्चन अगर टू फिफ्थ कहेगा तो फाइव मानिएगा, टू टू बाई एट कहेगा तो एट मानिएगा, टू बाई सोलह कहेगा तो सोलह मानिएगा। यहाँ पर दो तिहाई कहा है तो हम टोटल टाइम तीन यूनिट मान मान लेते हैं डिनोमिनेटर वाला भाई। तो भाई टोटल टाइम अगर तीन यूनिट है और उसका एवरेज स्पीड अस्सी है तो टोटल डिस्टेंस कितना कवर करेगा, तो आप कहेंगे कि तीन घंटा में जाएगा आठ तीन दो सौ चालीस किलोमीटर। अगर पचहत्तर परसेंट की अगर हम बात करते हैं मेरे दोस्त, समझना एकदम आराम से, ठीक है, पचहत्तर परसेंट का तो दो सौ चालीस का पचहत्तर परसेंट कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे तीन बाई चार, चार छह के चौबीस यानी कि एक सौ अस्सी।
180 किलोमीटर Distance जो है, साफ साफ क्वेश्चन में बोला है कि उसने पहली 75% दूरी दो तिहाई समय में गया है, यानी कि टोटल Distance का दो, आ, टोटल टाइम का दो यूनिट टाइम में। तो 180 किलोमीटर आपका टोटल Distance नहीं है, 75% Distance है और 75% को गया है दो यूनिट टाइम में, तो उसका स्पीड क्या रहा होगा, तो आप कहेंगे 90, ठीक है, 90। अब देखिए यहाँ पर एलिगेशन मान सकते हैं डायरेक्ट, या फिर एलिगेशन का रिवर्स से भी बन जाएगा ये क्वेश्चन, ठीक है, डेविएशन से भी, बट ये तो बेसिक से ही बन जाएगा, बट आपको तरह तरह का मेथड जो है अप्लाई करने से आना चाहिए मेरे भाई। ये बहुत ही आसान है जो हम बता रहे हैं, बट अगर आपको ये ज़्यादा डिफिकल्ट लग रहा है तो फिर बेसिक से जा सकते हैं, वो तो और डिफिकल्ट लगेगा, ठीक है, नहीं तो रिवर्स एलिगेशन से जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन इसको हम दोबारा समझाएंगे, धैर्य बना के रखिए। देखिए एलिगेशन कैसे मारेंगे, टू यूनिट समय आ, में आपका 90 किलोमीटर पर आवर स्पीड रहा है, बाद में शेष दूरी के लिए स्पीड मेरे को नहीं पता है, मान लेते हैं कि एक्स किलोमीटर पर आवर है, टोटल स्पीड आपका 80 है, स्पीड पर एलिगेशन लगा रहे हैं, तो भाई जब स्पीड को एलिगेट कीजिएगा तो किसका रेशियो आएगा, तो बच्चा बच्चा को पता है कि आपको टाइम का रेशियो आएगा। अरे पढ़े हैं मेरे भाई एलिगेशन, अगर टाइम पर एलिगेशन लगाइएगा यानी कि टाइम को एलिगेट कीजिएगा तो आपका आएगा स्पीड, और स्पीड को एलिगेट कीजिएगा तो टाइम, ठीक है। और टाइम भी दे दिया है 90 किलोमीटर पर आवर का जहां स्पीड, कहां स्पीड रहा है, तो आप कहेंगे कि जहां टाइम दो यूनिट लगा है, तो यहाँ पर दो यूनिट टाइम लगा है, तो रेस्ट आपका दो तिहाई समय यह है, टोटल तीन यूनिट समय है, तो दो यूनिट यहाँ पर लग गया, तो रेस्ट के लिए एक यूनिट लगा, ठीक है। एलिगेट कीजिए, 90 में से 80 घट गया 10, यानी कि एक का वैल्यू 10 यूनिट है, 10 यूनिट। तो बीच वाला जो वैल्यू होता है वो एक वैल्यू से बड़ा होता है और एक वैल्यू से छोटा होता है, सबको पता है, थोड़ा बहुत एलिगेशन पढ़े होइएगा तब क्वेश्चन समझ में आएगा। जैसे कि 90 में से 80 घटाए हैं तो एक आया है और एक यूनिट का वैल्यू यहाँ पर माफ कीजिएगा 10 आया है और 10, 10 यूनिट जो वैल्यू है एक का है, ठीक है, तो एक का वैल्यू 10 आ गया, माफ कीजिएगा यूनिट नहीं रहेगा, 10 आ गया। तो भाई 90 में से अब 80 घटा चुके हैं, तो अब 80 में से घटाएंगे तो 80 में से कितना घटाएंगे, तो आप कहेंगे कि एक का वैल्यू 10 है तो दो का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे 10 दूना के 20। तो 80 में से अगर 20 आप घटाएंगे तो यक्स का वैल्यू आ जाएगा 60 किलोमीटर पर आवर, यानी कि शेष दूरी को कवर किया है 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। दोबारा समझना चाहें तो समझ सकते हैं, देखिए कैसे। टोटल आपका स्पीड दिया है, ए से बी तक जो भी जर्नी किया है अमित, वो 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गया है। और क्वेश्चन में बोला है कि उन्होंने 75% जो Distance है ना उसको दो थर्ड यानी कि टू थर्ड टाइम में किया है, दो तिहाई समय में। तो दो तिहाई यानी कि डिनोमिनेटर 3 आ रहा है, तो हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मान लेते हैं कि टोटल टाइम 3 यूनिट है भाई। तो टोटल टाइम अगर 3 यूनिट है और 80 की स्पीड है, टोटल स्पीड आपका जो है जहां तक बरकरार रखा है ए से बी तक 80 kilometre per hour average speed है, तो भाई टोटल Distance कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे 240। ठीक है, इतना तो, तो समझ में आ रहा होगा।
अब 240 का 75 परसेंट भाग, 240 को तो कवर नहीं बोल रहा है, बोल रहा है कि 75 परसेंट डिस्टेंस, तो 240 का 75 परसेंट यानी कि 180 किलोमीटर गया है, तो 180 किलोमीटर गया भाई, तो कितना समय में गया? साफ साफ बोला है कि 75 परसेंट दूरी दो तिहाई समय में, तो टोटल समय आपका तीन है, तीन का दो तिहाई निकालिएगा तो दो आएगा, यानी कि टू यूनिट समय में, तो दो यूनिट समय में 180 गया है तो स्पीड कितना हो गया 90, ठीक है, तो 90 स्पीड हो गया दो यूनिट टाइम के लिए, तो दो यूनिट टाइम के लिए स्पीड 90 हो गया, तो रेस्ट कितना टाइम बच गया एक यूनिट, क्योंकि टोटल टाइम तो तीन यूनिट है मेरे भाई, एक यूनिट, और रेस्ट आपका जो स्पीड है तो वो बोला है कि यक्स के आ, यक्स के स्पीड से गया है, यानी कि शेष दो दूरी है, रेस्ट दूरी माफ कीजिएगा, वो यक्स के स्पीड से गया है और टोटल स्पीड आपको देवे किया है, एलिगेट कर लीजिए, ठीक है। थोड़ा सा डिफिकल्ट है बट उतना डिफिकल्ट नहीं है। नेक्स्ट 26, चाहे तो रिवर्स एलिगेशन भी जा सकते हैं, रिवर्स समझाएंगे तो और आपका दिमाग खराब होगा क्योंकि उसमें उल्टा सोचना है, ठीक है भाई। देखिए 26, एक आध दो क्वेश्चन ऐसा और आएगा, टेंशन नहीं लीजिए। क्वेश्चन देखिए, बोला कि 360 मीटर लंबी एक ट्रेन समांतर चाल से चलते हुए किसी प्लेटफॉर्म को 55 सेकेंड में तथा प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को 24 सेकेंड में पार करती है, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी मीटर में? बहुत लोग सोचे हैं कि सर, सबसे पहले सर स्पीड नहीं दिया ट्रेन का, क्या करें, स्पीड एकदम डायरेक्ट निकाल सकते हैं। क्यों भाई, यहाँ पर देखिए, तथा प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को 24 सेकेंड में पार करती है, तो जब ट्रेन किसी व्यक्ति वस्तु को पार करती है, पोल को पार करती है, छोटी जिसका जो लेंथ जो है आपको नगण्य माना जा सके, यानी कि निगलेक्ट किया जा सके, अगर उसको ट्रेन पार करती है तो डायरेक्ट खुद के डिस्टेंस को पार करती है, यानी कि खुद के लेंथ को पार करती है, तो यहाँ से आप स्पीड आसानी से निकाल सकते हैं। कभी कभी बोलेगा किसी घोड़ा को पार करती है, किसी बकरी को, गद्दा को, आदमी को, तो इन सब का डिस्टेंस कितना रहेगा यार, <laughs> आदमी का डिस्टेंस कितना रहेगा, चौड़ाई की बात करेंगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आदमी यहाँ पर खड़ा है, ट्रेन निकल गई, इसके डिस्टेंस को थोड़ी ना कवर की, ठीक है, हालांकि कवर की, लेकिन इसका जो डिस्टेंस होता है ना, आदमी, वस्तु, पोल, जो भी चीजें हैं छोटी छोटी, उसको नेग्लेक्ट माना जाता है। तो देखिए भाई, प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को पार करेगी, यानी कि खुद की लंबाई को पार करेगी, और खुद की लंबाई कितना है 360, 360 किलोमीटर गई, माफ कीजिएगा 360 मीटर गई 24 सेकेंड में, यानी कि 24 के चौबीस सेकेंड टाइम दिया है, तो स्पीड आपका डायरेक्ट निकल गया, डिस्टेंस बटे में टाइम स्पीड निकल गया, 24 से कट जाएगा, 12 से काट दीजिए, 12 दूना के 24, 12 तिया 36, यानी कि 15 मीटर पर सेकेंड ये ट्रेन का स्पीड आ गया। अब देखिए बोला है कि 360 मीटर लंबी ट्रेन आ, समान चाल से चलते हुए किसी प्लेटफॉर्म को 55 सेकेंड में और व्यक्ति को 24 सेकेंड में, तो भाई प्लेटफॉर्म को जब पार करेगी तो अपनी लंबाई को तो पार करबे करेगी, और प्लेटफॉर्म लंबा होता है, यानी प्लेटफॉर्म को भी, प्लेटफॉर्म के भी लेंथ को पार करेगी, यानी लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म, इसको लगा 55 सेकेंड।
व्यक्ति को पार करेगी यानी खुद के डिस्टेंस को पार करेगी या फिर खुद के लेंथ को पार करेगी 360 मीटर को, उसको लगाए 24 सेकेंड। 360 360 है तो घटाएंगे तो खत्म हो जाएगा, और 55 यहाँ पर सेकेंड है, यहाँ पर 24 है, कितना सेकेंड का गैप है तो 31 सेकेंड का। दिमाग आपके पास होगा थोड़ा सा तो आप लगा सकते हैं कि ये 31 सेकेंड ऊपर वाले में एक्स्ट्रा क्यों लग रहा है। यहाँ पर जब खुद के डिस्टेंस को पार कर रही है या फिर खुद के लेंथ को पार कर रही है तो चौंतीस चौबीस सेकेंड लग रहा है, जब प्लेटफॉर्म को साथ साथ पार कर रही है तो इकतीस सेकेंड एक्स्ट्रा लग रहा है। तो इकतीस सेकेंड एक्स्ट्रा क्यों लगा मेरे भाई? क्योंकि प्लेटफॉर्म की लंबाई को भी तो पार करना है, प्लेटफॉर्म के लेंथ को भी तो पार करना है, इसलिए इकतीस सेकेंड लगा। तो अब बोल रहा है कि प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है, तो प्लेटफॉर्म की लंबाई आपका डायरेक्ट निकाल सकते हैं, इकतीस सेकेंड समय आ गया और पंद्रह की स्पीड से ट्रेन जा रही है, तो इकतीस मल्टीप्लाई बाई पंद्रह, ये हो गया डिस्टेंस। अरे स्पीड मल्टीप्लाई बाई टाइम होता है यार, ठीक है। पंद्रह यहाँ पैंतालीस, साढ़े चार सौ और पंद्रह चार सौ पैंसठ, चार सौ पैंसठ मीटर आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए भाई क्वेश्चन नंबर सतासी, सतासी नहीं सताइस, माफ कीजिएगा। बोला है कि विपरीत दिशाओं में क्रमशः बहत्तर किलोमीटर पर आवर और 108 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही बराबर लंबाई की दो ट्रेन एक दूसरे को 10 सेकेंड में पार करती है, तो पहली ट्रेन अगर 360 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को भी पार करे तो कितना समय में पार करेगी? Very simple question. Direction opposite है भाई, एक ट्रेन जा रही है बहत्तर के स्पीड से और दूसरी ट्रेन उधर से आ रही है आपका 108 के स्पीड से। तो एक बात तो आपका तय हो गया और आपको समझ लेना है कि रिलेटिव स्पीड यहाँ पर क्या होने वाला है। तो आप कहेंगे कि रिलेटिव स्पीड एक आ, दोनों को जोड़ देंगे क्योंकि डायरेक्शन जो है अपोजिट है। 180 एक दूसरे को पार कर रही है भाई, तो 180 के स्पीड से अगर पार करेगी, आ, कितना समय दिया है 10 सेकेंड। ए जो आपका स्पीड है ना वो किलोमीटर पर आवर में है, इसको हम मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर देते हैं, पाँच बाई अठारह से गुणा कर देंगे और टाइम से जब गुणा करेंगे तो डिस्टेंस आ जाएगा या फिर ट्रेन की लेंथ आ जाएगी दोनों ट्रेन की। तो अठारह दहा में एक सौ अस्सी हो गया, दस दहा में सौ, पाँच एक पाँच सौ, टोटल आपका पाँच सौ आ गया। लेकिन बोल रहा है कि लंबाई दोनों ट्रेन की लंबाई समान है, तो एक ट्रेन आपका ढाई सौ मीटर की और दूसरा भी ढाई सौ मीटर की, ठीक है। तो बोला है कि पहली ट्रेन अगर साढ़े तीन सौ मीटर प्लेटफॉर्म को भी पार करे तो कितना समय लगेगा भाई? तो जब साढ़े तीन सौ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करेगी तो अढ़ाई सौ मीटर तो खुद की लंबाई को पार करेगी ही करेगी और साढ़े तीन सौ मीटर और पार करेगी, यानी कितना हो जाएगा साढ़े तीन सौ और अढ़ाई सौ, पचास पचास सौ, दो तीन पाँच छः सौ। अब छः सौ मीटर टोटल डिस्टेंस उसको कवर करना है, उसका स्पीड कितना है तो पहली वाली ट्रेन का बहत्तर स्पीड है, इसको हम बहत्तर को पाँच बाई अठारह से गुणा करके पाँच मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर लिए, पाँच बाई अठारह, तो अठारह चौ बहत्तर हो जाएगा, ये पाँच चौके बीस हो गया, बीस कहने का मतलब कि बीस से कट जाएगा ये तीस बार में, तीस बार में।
तीस सेकेंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अट्ठाईस बोला है कि किसी स्टेशन का 400 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म ठीक वहीं से शुरू होता है जहां से 1.2 किलोमीटर लंबे पुल का अंतिम पार्ट समाप्त होता है। ठीक, किसी स्टेशन का स्टेशन का 400 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म, ये 400 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म स्टार्ट हो गया है, कहां से भाई? जहां से 1.2 किलोमीटर लंबे पुल का अंतिम पार्ट होता है, यानी कि यहां से यहां तक पुल की लंबाई दे दिया है। 1.2 मीटर कहने का मतलब कि 1200, 1.2 किलोमीटर कहने का मतलब है कि 1200 मीटर। ठीक है, अब बोल रहा है कि बारह बहत्तर किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही 200 मीटर लंबी ट्रेन को पुल के पार्ट के आरंभिक बिंदु से, यानी कि यहां से प्लेटफॉर्म के अंतिम बिंदु तक जाने में कितना समय लगेगा, यहां से यहां तक। तो भाई टोटल डिस्टेंस अपॉन आपका स्पीड कर देंगे तो डायरेक्ट टाइम निकल जाएगा, सिंपल है। टोटल आपका डिस्टेंस कितना कवर करना पड़ेगा ट्रेन को, तो 1200 मीटर यहाँ और 400 मीटर प्लेटफॉर्म, 12 4 1600, लेकिन 200 मीटर को भूल जाइएगा क्या, ट्रेन खुद की लेंथ को भी पार करेगी तब प्लेटफॉर्म से बाहर निकलेगी। ठीक है, तो 12 4 16 2 1800, टोटल डिस्टेंस 1800 आ गया। टाइम कितना है, बहत्तर किलोमीटर पर आवर। इसको हम मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर देते हैं, पांच बाई अठारह से गुणा कर देंगे, ये आपका टाइम आ गया अठारह चौ बहत्तर, चार पाँच बीस हो जाएगा, या फिर हाँ बीस हो जाएगा, तो बीस से जीरो खत्म हो गया, दो नौ अठारह नब्बे, ठीक है नब्बे सेकेंड, ठीक है नब्बे सेकेंड। अगर मिनट में माप मापेंगे तो डेढ़ मिनट हो जाएगा। नेक्स्ट, घंटा में भी माप सकते हैं, जो भी ऑप्शन दिया रहे। क्वेश्चन नंबर उनतीस समझिए, बोल रहा है कि एक ट्रेन P से Q तक म्यू, या फिर आप इसको U पढ़िएगा, फिजिक्स में इसको म्यू कहा जाता है, ठीक है, म्यू किलोमीटर पर आवर की चाल से जाती है तथा फिर Q से R तक, और यहाँ पर कंडीशन दिया है कि Q R is equal to two P Q, यानी कि Q से R तक थ्री म्यू किलोमीटर पर आवर की चाल से जाती है और R से P तक यानी वापस mu by two kilometre per hour की चाल से वापस आती है, तो P से शुरू होकर P तक वापस आने के दौरान इस पूरी यात्रा में ट्रेन की औसत चाल क्या है? Very logical question. P को कोई पॉइंट यहां से स्टार्ट होता है, Q यहां पर खत्म हो जाता है, और यहां से यहां ट्रेन गई है म्यू किलोमीटर पर आवर के स्पीड से। उसके बाद बोला है कि क्यू आर तक, Q से R तक, जबकि कंडीशन दिया है कि क्यू आर बराबर टू पी क्यू, तो अगर क्यू आर और पी क्यू का रेशियो लेना चाहें तो ले सकते हैं, क्या हो जाएगा दो अनुपात एक।
ठीक है, हाँ ठीक है। तो क्यू से आर तक बढ़ा दीजिए, यहाँ से यहाँ तक, क्यू से ले जाइए आर तक। यहाँ पर छोटा बड़ा हो जा रहा है डायग्राम में तो उससे कोई मतलब नहीं है, जो कंडीशन है वो कंडीशन को देखिएगा। ये नहीं कि सर ये बड़ा लिख दिए छोटा लिख दिए, जबकि कंडीशन में बड़ा छोटा नहीं है, कोई बात नहीं दोस्त। क्यू से आर तक ये पॉइंट है, समझना। क्यू से आर तक आपको थ्री म्यू के स्पीड से जाती है, यानी क्यू से आर तक यहां से लेकर यहां तक गई है three mu kilometre per hour के स्पीड से। अब बोला है कि आर से फिर वापस आती है कहां, पी पर, mu by two kilometre per hour की स्पीड से। आर से शुरू हुई फिर आ गई पी पर, स्पीड अब क्या है तो mu by two kilometre per hour. तो अब बोल रहा है कि पी से जाकर आर पर, फिर पी ए पर आ रही है, तो उसका एवरेज स्पीड क्या है। सिंपल हो गया यार, हम तो सोचे कि डिफिकल्ट है। देखो कैसे, समझिएगा कैसे इसको आप बना सकते हैं, ट्रिक से भी, वरना ट्रिक नहीं बताएंगे नहीं तो आपका दिमाग फेल हो जाएगा। इसको आप बना सकते हैं इफिशियंसी मेथड से, बट इफिशियंसी मेथड आप लोग सीखे नहीं है तो बहुत ही डिफिकल्ट लगेगा आपको। देखिए भाई, क्यू आर बराबर पी क्यू, माफ कीजिएगा, क्यू आर और पी क्यू का अनुपात दो अनुपात एक है, यानी क्यू आर क्यू आर अगर दो है तो पी क्यू एक यूनिट है। अगर यहां से यहां का डिस्टेंस अगर दो यूनिट है तो पी क्यू का डिस्टेंस कितना है, तो आप कहेंगे एक यूनिट, ठीक है, एक यूनिट। तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे दो एक तीन यूनिट, तीन यूनिट डिस्टेंस है। तो एवरेज स्पीड निकालना है तो डायरेक्ट आपको फॉर्मूला पता है, total distance by total time, total distance by total time बराबर हो जाएगा आपका एवरेज स्पीड आ जाएगा ना, तो आप कहेंगे बिल्कुल। टोटल डिस्टेंस कितना है देख लीजिए सबसे पहले, तो सबसे पहले P से गया है R पर और R से फिर वापस आया है P पर, यानी कि तीन यूनिट गया और तीन यूनिट गया आया, तीन तीन छह यूनिट टोटल डिस्टेंस है। टोटल टाइम देखना है भाई, तो पहला वाला कंडीशन में देखिए P से Q तक गया है तो कितना समय लगा है, तो आप कहेंगे कि एक यूनिट आपको गया है आपको U के स्पीड से, तो एक बाई म्यू, म्यू कहिए या फिर यू कहिए, फिजिक्स में इसको म्यू कहते हैं, ठीक है ना, तो एक बाई म्यू ये आपका टाइम आ गया। अगर Q से R तक देखा जाए तो थ्री म्यू गया है, स्पीड आपका थ्री म्यू है, माफ कीजिएगा स्पीड थोड़ा नहीं लिखेंगे आप, दिमाग खराब हो जा रहा है, हम लोगों को टाइम निकालना है ना। तो देखिए डिस्टेंस कितना है, दो है, स्पीड कितना है तो थ्री म्यू, फिर आर से पी तक आया है तो डिस्टेंस कितना है तो तीन यूनिट, स्पीड क्या है तो म्यू बाई टू, तो म्यू बाई टू कहने का मतलब कि दो से ऊपर ही गुणा कर देते हैं, ऊपर हो गया छह, नीचे आपका बट्टे पर का जोड़ बना दीजिए, थ्री म्यू आपका हो जाएगा ये एलसीएम, म्यू म्यू खत्म, तीन हो जाएगा, ये आपका दो हो जाएगा।
ये तीन तिया नौ दूना के अठारह हो जाएगा, तो ऊपर ये चला जाएगा तो छः तिया अठारह हो जाएगा, अठारह म्यू, नीचे हो गया दो तीन पाँच अठारह तेईस, यानी अठारह म्यू बट्टे में तेईस आपका आंसर हो जाएगा, अठारह म्यू बट्टे में तेईस। ये डायरेक्ट बेसिक हुआ, इसको आप दूसरे मेथड से भी बना सकते हैं, कभी हम QOD कराएंगे तो इस क्वेश्चन को जरूर कराएंगे, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन लगा मुझे। ठीक है, नेक्स्ट तीस बोल रहे हैं कि एक कार की चाल हर एक घंटे के बाद दो किलोमीटर पर आवर की आ, पर आवर से बढ़ जाती है। यदि पहले घंटे में तय की गई दूरी आपको 35 किलोमीटर थी तो 12 घंटे में कितनी दूरी तय करेगा भाई? यानी पहला बार वो जो है 35 किलोमीटर एक घंटा में जाता है, यानी कि पहला बार चाल उसका कितना है 35 किलोमीटर पर आवर। एक घंटे में तय की गई आपका दूरी क्या कहलाता है? चाल कहलाता है। अरे एक घंटे में तय की गई दूरी क्या कहलाता है? तो आप कहेंगे कि चाल। ठीक है, तो 35 किलोमीटर गया है एक घंटे में, तो पहला चाल 35 है, उसके बाद दो किलोमीटर बढ़ते जा रहा है, उसके बाद सैंतीस हो गया, फिर उनतालीस हो जाएगा, बारह घंटे तक बढ़ेगा भाई। तो यहाँ पर डायरेक्ट एपी लगा सकते हैं यार, यानी एन टर्म्स का योग क्या होता है, तो आप कहेंगे n by two into two a plus n minus one into d. ठीक, पदों की संख्या कितना है, तो आप कहेंगे बारह, बारह बट्टे दो छह हो जाएगा। पहला पद कितना है पैंतीस, पैंतीस दूना के सत्तर हो गया। टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितना है, तो बारह घंटा। ठीक है, यानी कि बारह टर्म्स है, पैंतीस सैंतीस उनतालीस ऐसे बारह टर्म्स लिखेंगे। तो बारह में से एक हम कम हो गया ग्यारह, और ग्यारह में कॉमन डिफरेंस कितना है, तो आप कहेंगे पैंतीस दो सैंतीस, सैंतीस दो उनतालीस, यानी कि दो दो घंटा का गैप है, दो दो किलोमीटर पर आवर का गैप है, माफ कीजिएगा। तो ये कितना आया था ग्यारह और ग्यारह दूना के बाईस, सत्तर बानवे, सत्तर बाईस बानवे, ठीक है, बानवे गुणा छः, तो छः गुणा बानवे आपका आंसर हो जाएगा, छः दूना के बारह, छः नवा चौवन, एक पचपन, पाँच सौ पचपन किलोमीटर आपका आंसर हो जाएगा। किधर है पाँच सौ पचपन, नहीं माफ कीजिएगा पाँच सौ बावन, पाँच सौ बावन दोस्त, ठीक है पाँच सौ बावन। चलिए इकतीस बोल रहा है कि 60 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलते हुए एक व्यक्ति अपने डेस्टिनेशन यानी कि गंतव्य स्थल पर किसी निश्चित समय में पहुंचता है, वह अपनी 60% यात्रा जो है टू फिफ्थ समय में कर लेता है। क्वेश्चन ऐसा और आया था, तो बोला है शेष यात्रा किलोमीटर पर आवर में उसी चाल से करनी चाहिए ताकि वह गंतव्य स्थल पर सही समय पर पहुंच जाए। देखिए भाई समय का बहुत स्कोप होता है, समय टू फिफ्थ दिया है, यानी टू फिफ्थ समय में साठ परसेंट यात्रा कवर किया है, तो हम मान लेते हैं कि टोटल उसका समय ही पांच यूनिट है, जो आपका डिनोमिनेटर है उसको मानना सिखा चुके हैं, उसमें तीन माने थे शायद, ठीक है। तो टोटल टाइम कितना मान लेते हैं, तो आप कहेंगे कि सर पांच, इसमें कोई झिझकने वाली बात नहीं है, पांच यूनिट। तो भाई साठ के स्पीड से अगर पांच घंटे तक चला या फिर पांच यूनिट समय तक चला तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे तीन सौ।
टोटल distance क्या हो जाएगा, तो छह पाँच तीन सौ किलोमीटर, ठीक है, तीन सौ। अब बोल रहा है कि साठ परसेंट यात्रा टू फिफ्थ समय में गया है, तो अगर तीन सौ का साठ परसेंट निकालेंगे, साठ परसेंट तो कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी। तो एक सौ अस्सी किलोमीटर जो है आपका यात्रा दो, आ, दो, आ, टू फिफ्थ समय यानी कि दो बाई पांच समय में गया है, तो बाकी यात्रा जो है टोटल तीन सौ किलोमीटर का यात्रा है, बाकी यात्रा कितना का बच गया, तो आप कहेंगे एक सौ बीस का। तो इसके लिए समय अगर टू फिफ्थ लगा है, टोटल समय पांच है, तो एक सौ बीस किलोमीटर के लिए कितना समय लगेगा, तो आप कहेंगे थ्री फिफ्थ। अरे रेस्ट दो बाई पांच का रेस्ट तीन बाई पांच ही लगेगा, तो आप कहेंगे, माफ कीजिएगा यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गया ना, टोटल समय कितना माने हैं, माफ कीजिएगा दोस्त, थोड़ा सा हम हटाते हैं, थोड़ा सा हम हटाते हैं, यहीं से गड़बड़ है और कुछ नहीं। देखिए अपनी साठ परसेंट यात्रा दो पांच समय में गया है, हाँ ठीक है, यानी कि टोटल आपका पांच यूनिट समय, आ, समय है, टोटल जो समय है आपका पांच यूनिट है, उसमें से दो यूनिट जो है एक सौ अस्सी किलोमीटर जाने में आपका लगा दिया है, तो बाकी एक सौ बीस किलोमीटर की जो यात्रा है यानी कि रेस्ट यात्रा है, उसके लिए तीन यूनिट समय लगेगा, तो एक सौ बीस किलोमीटर तीन यूनिट के स्पीड से जाएगा, तो चालीस किलोमीटर पर आवर आपका स्पीड आ जाएगा, ठीक है, चालीस किलोमीटर पर आवर ये आपका स्पीड आ जाएगा। वो थोड़ा सा अलग क्वेश्चन था, सेम उसी तरह से ये आपको मेंस में भी पूछा है यार। नेक्स्ट बत्तीस बोल रहा है कि रेनू एक ट्रेन के भीतर बैठी हुई थी जो 50 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही है। रेनू जिस ट्रेन में बैठी है ना, रेनू यहाँ पर बैठी है, ठीक है, उसका स्पीड है 50 किलोमीटर पर आवर। रेनू एक ट्रेन के भीतर बैठी है जो 50 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही है। ए की लंबाई से तीन गुनी एक अन्य ट्रेन बी उसे विपरीत दिशा में पचहत्तर पंद्रह सेकेंड में पार किया। मान लीजिए रेनू जिस ट्रेन में बैठी है वो ट्रेन का नाम ए है, एक ट्रेन जो बी है जिसका लंबाई रेनू जिस ट्रेन में बैठी है उसका लंबाई अगर हम एल मानते हैं, तो एक अन्य ट्रेन है जिसका लंबाई जो है थ्री एल है, थ्री एल है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तीन गुनी लंबाई की एक अन्य ट्रेन बी ने अपनी विपरीत दिशा से पंद्रह सेकेंड में रेनू को पार कर देती है, और बी का स्पीड भी दे दिया है भाई छप्पन किलोमीटर पर आवर। तो अब बोल रहा है कि ए की लंबाई क्या है, सिंपल क्वेश्चन है भाई, एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में जा रही है, तो भाई जब ट्रेन बी जो है ट्रेन ए को पार करती तो टोटल distance के लिए हम लोग टोटल लंबाई लेते हैं L plus three L, but वो ट्रेन को पार करने की बात नहीं कहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि ट्रेन में रेनू बैठी है, रेनू को पार कर रही है ट्रेन नंबर बी, तो ट्रेन बी जब रेनू को पार करेगी तो किसी व्यक्ति वस्तु को पार करेगी ट्रेन, तो खुद की लंबाई को पार करेगी यार, यानी कि distance टोटल कितना हो जाएगा थ्री एल। स्पीड कितना हो जाएगा तो आप कहेंगे जुड़ जाएगा क्योंकि रिलेटिव स्पीड है यहाँ पर पचास है और छप्पन है, माफ कीजिएगा यहाँ पर कुछ डाटा में गड़बड़ है, हम अभी यहाँ पर बुक लिए हैं, बुक कहाँ है, थोड़ा सा वेट कीजिए। क्वेश्चन हालांकि ऐसे भी बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट हम पचास छप्पन जोड़ देंगे यार, नहीं रहेगा डाटा तो, बट यहाँ पर बुक है ही है तो एक बार देख लेते हैं। पचास है और अंठावन है, ठीक है, पचास है और अंठावन है। और एक क्वेश्चन देख रहे हो, मेंस 2019 का क्वेश्चन है। तो टोटल distance कवर करेगी ट्रेन भी खुद की लंबाई यानी कि थ्री एल। यल क्यों नहीं ले रहे हैं आप लोगों को पता चल ही गया है, क्योंकि ए को नहीं पार करना है, रेणु को पार करना है, ठीक है। और स्पीड कितना हो जाएगा, तो दोनों स्पीड को जोड़ देंगे तो पचास और अंठावन कितना हो जाएगा, एक सौ आठ। और स्पीड आपको किलोमीटर पर आवर में दिया है तो मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए पाँच बाई अठारह से गुणा कर देंगे, ये आपका समय निकल गया। और समय दिया है कि पंद्रह सेकेंड में पार किया, बात खत्म। अठारह छह के एक सौ आठ हो जाएगा, तीन से कट जाएगा ये पांच बार में, तो यल बराबर कितना हो जाएगा, छः पाँच तीस, तीस पाँच डेढ़ सौ। ये तो यल का डायरेक्ट वैल्यू आ गया। तो ट्रेन ए की लंबाई क्या है, डेढ़ सौ, ठीक है, डेढ़ सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तैंतीस, क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या बोल रहा है भाई, बोला है कि 416 किलोमीटर की दूरी तय करने में ट्रेन ए को बी से दो पूर्णांक दो बाई तीन घंटे अधिक लगते हैं। यदि ए की चाल दोगुनी कर दिए जाए तो इसे बी से एक पूर्णांक एक बाई तीन घंटे कम लगेंगे, तो ए की चाल क्या है, मेंस का क्वेश्चन है 2019 का, हालांकि ऐसा क्वेश्चन बता चुके हैं। देखिए भाई 416 किलोमीटर की दूरी, आपका दूरी तो कांस्टेंट है, कोई बात नहीं। बोला है कि ट्रेन ए को बी से दो पूर्णांक दो बाई तीन घंटा अधिक लगता है, यानी जो है बी से ए को कितना अधिक लग रहा है, तो आप कहेंगे दो तीन छह दो आठ बाई तीन घंटा। लेकिन ए ने भैया अपना स्पीड बढ़ा दिया, तो जब स्पीड बढ़ाएगा तो अब बोल रहा है कि वो बी से कितना घंटा कम ले रही है, तो तीन एक कम तीन एक चार बाई तीन घंटा। ए ए की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। एक स्पीड का रेशियो दे दिया है एक अनुपात दो, ठीक है, क्योंकि स्पीड को दोगुना कर दिया है। आपका distance कांस्टेंट है तो जो स्पीड का रेशियो होगा उसके रिवर्स टाइम का रेशियो हो जाएगा। एक या स्पीड का रेशियो है, टाइम का रेशियो हो जाएगा दो अनुपात एक। टाइम में एक यूनिट का गैप है, जबकि यहाँ पर कितना का गैप है, तो आप कहेंगे माइनस चार बाई तीन से अगर आपको जाना है आठ बाई तीन पर, तो आठ चार बारह बट्टे में तीन, माइनस माइनस जुड़ जाएगा, गैप लेना है तो बारह बट्टे में तीन यानी कि चार घंटे का। तो एक यूनिट का वैल्यू चार घंटा आ गया, तो दो यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, पहला वाला कंडीशन, तो आप कहेंगे आठ घंटा। तो ए की चाल क्या है भाई, तो ए की चाल क्या है, तो 416 किलोमीटर का डिस्टेंस है और ए को लग रहा है 8 घंटा, तो 416 बाई आठ, आठ पाँच चालीस, आठ दूना के सोलह, बावन किलोमीटर पर आवर। कभी कभी बोलता है बी का चाल, तब फंसता है लोग, हालांकि बी ए का चाल निकाल के बताए हैं और क्वेश्चन में। ये तो ए का समय आया था, अगर बी का समय लाना होता तो बी के समय के लिए क्या करते, ए बी से आठ बट्टे तीन घंटा ये लेट था ना, तो बी का अगर समय लाना रहता तो आठ बाई तीन में से, माफ कीजिएगा आठ में से आठ बाई तीन को घटा देते, तब बी का समय आता। या फिर दूसरा वाला कंडीशन लेते तो एक यूनिट का वैल्यू चार ले लेते, और एक यूनिट का वैल्यू चार लेने का मतलब कि इस वाला कंडीशन को फॉलो कर रहा है, ए बी से इतना घंटा कम है तो इसमें जोड़ देते चार बाई तीन को उल्टा, यानी चार तीन बारह, चार सोलह बाई तीन। और यहाँ से भी वही आता, आठ तीन चौबीस में से आठ घट गया तो सोलह, हाँ सोलह बाई तीन, ठीक है। तो ये बी के लिए है, इसको हम लोग नहीं डिस्कस कर रहे हैं। ए के लिए तो ए के लिए तो आसान है, ठीक है। आइए यहाँ पर प्रैक्टिस क्वेश्चन अब स्टार्ट हो चुका है भाई। ये वैरायटी ऑफ क्वेश्चन था, अलग अलग एग्जाम में अलग अलग तरीका से जो क्वेश्चन पूछा जाता है। फेमस क्वेश्चन था, मुझे तो नहीं लगा कि वो सब फेमस क्वेश्चन होना चाहिए, ठीक है। फिर भी वो एक हिसाब से जो क्वेश्चन अच्छे लेवल के होते हैं वो क्वेश्चन थे। अब प्रैक्टिस क्वेश्चन है, यानी कि ये भी अच्छे ही लेवल के हैं, कोई क्वेश्चन खराब नहीं होता है। बट आपका कुछ क्वेश्चन होते हैं जो आपको जानबूझकर खराब किए जाते हैं, ठीक है ना। कुछ डाटा डिफिकल्ट दे देगा, कुछ डाटा में एरर दे देगा, वरना सारा क्वेश्चन ठीक ही होता है। एक बार पढ़ लीजिए किसी एक पार्टिकुलर टीचर से देखिएगा तो वही क्वेश्चन सब होता है, ठीक है। तो ये सब बताने का कोई मेरा मकसद नहीं है। और हम लोग कल से डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर चौंतीस से, प्रैक्टिस क्वेश्चन स्टार्ट हो चुका है, लाइव करेंगे सात बजे, तो जुड़िएगा जरूर। Thank you very much.